हेलो साथियो कैसे हैं आप सब उमीद करता हूं अच्छे होंगे अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे मैं अवन सिंग रासबूत जैसा कि आप सब इको प्रॉमिस करके क्या था कि ट्रेंगल का जो चैप्टर है पूरा कवर करेंगे प्रीवेस एर कोशन के साथ इंपॉर्टिंट कोश्चेंटे उसे किस प्रकार सेटेंब्ड करना ची 선 किस प्रकार से सौलभ करना टेंग है अधा नमबर भी नाम्बर भी आधा नमबर भी ना च्योंगये से से हमारी percentage decide होती है अगर एक नंबर भी कम आता है तो परसेंटीज किर जाती है तो आप लोग को ध्यान रखना है सीखना है वीडियो को एंड तक देखना है इंजय करना है साथी साथ कमेंट बॉक्स में अपनी एक्टिविटी को भी सो करना है कि आप कितने एक्टिव होके और प्रवाइड करना चाहिए हम लोग को चलिए करते हैं अगले कोशन हमने पिसले पार्ट में कुछ कोशन किये थे उम्हें करते हैं दो 2013 में कोशन पूछा था एबी के सीडी टोंबस की प्रपर्दी ऑती है कि और चीवान हमारे पास डीडे कर आप dob तो एबी बराबर होगा वी सीडी बराबर होगा डी ए या कि धी-टी के इस इस नहीं किसे और पहले से ठीक है कि पूलकरना है ये है कि तुप्रूव रूप क्या करना में एपी इस्क्राइट प्लस बीसी स्क्राइट प्लस इस्क्राइट अगर हम इसको करें इसको डाइगनों ना लें यहापे वह लिखलें तो हमें पता है डाइगनल्स जोते हैं प्रपेंडिकुलर होते हैं संधी बाजित करते हैं तो और दूसरा दी ओ इक्वल टू डी ओ हो जाएगा ओके अगर देखे इस वाले ट्रैंगल की बात करें इस वाले ट्रैंगल की तो यह 90 ग्रिक्त है की ट्रैंगल की में करें हमें मिलेगा लिजन है को Brick वे और यह दोना एवो और सी वह तो बराबर है मतलब कि हम लिख सकते हैं कि एसी अपॉंट टू एवो को लिख सकते हैं एसी अपॉंट तो और ये स्क्वार्स सकते हैं अभिव sizin अपॉंट तो एशिरोण सब्सक्राइब और तो क्योंट एसी कहिए अपॉंट किंड होता है और्ल तो यह दैगा B A B Square is equal to A C Square plus B D Square एक है आगे लिखते हैं से 4 और क्या था A B Square A B Square equal to A C Square plus B D Square हमें पता है कि 4 एबी स्क्वार को हम लिख सकते हैं एबी स्क्वार प्लस एबी स्क्वार प्लस एबी स्क्वार प्लस एबी स्क्वार चार पा लिख सकते हैं एबी स्क्वार एबी स्क्वार एबी स्क्वार एबी स्क्वार और एक्वल्टू में क्या ACA square plus BDA square ठीक है हमें पता है कि AB equal to BC के equal to CD के equal to AD के तो इसको use करके square भी equal to होंगी AB AB को लिख दी हमने BC AB को लिख दी हमने CD और AB को लिख दी हमने AD BCA square plus BDA square क्या proof करना था हमें और विदी के ब्रावर है कि हमने प्रूब कर गिया वहात ही सिंपल वह में एंस प्रूब इसे हम लिख सकते हैं उम्मीद करता हूं समझ में आगया होगा वहात ही शिंपल कोश्षिन था लेकिन बहुत ही important ता छार number में आ सकता है या three number में आ सकता है आप लोगों जरूर से आना चाहिए triangle का ऐसे questions कात्बर पूछए आते हैं तो आपको आने ही चाहिए देखिए अगला question है अगले question बोला गया कि in a rectangle ABCD, ABCD एक rectangle है E is the midpoint of AD ABCD एक rectangle है ABCD एक rectangle है A, B, C और D जो है, rectangle है ठीक है E is the midpoint of AD AD का midpoint क्या है, E है ओकी, midpoint है मतलब कि AE equal to DE के, फ़रला हम लिख सकते है AD, sorry हम लिख सकते है AE equal to AD upon 2 ठीक है, हमें पता है कि जो 80 है, 40 है 80 है, यह पूरा 40 है तो क्योंकि यह midpoint है AE कितना आजागा, 40 पोटे दो 20 हाजागा, और इसको मिला देते हैं, B को AB कितना है, 48 क्योंकि हमें पता है, कि क्या पता है, rectangle की जो 4 sides होते हैं वो 90 degree पे angle पे मिलते हैं meet करते हैं, 90 degree के angle बनाते हैं यह पर 90 degree के angle बनाते हैं यह है, यह है A, यह है E, और यह है B, ठीक है? यह हमारे 48 है, और यह हमारा 20 है, यह निकालना है पाइथा कोरेस करते हैं तो पाइथा कोरेस के एकोर्णिंग क्या होगा? B square plus B square equal to H square प्रेपेंडिकुलर का स्क्वार, पतना 48 का स्क्वार करेंगे, प्लस बेस का स्क्वार करेंगे, एक वोल टो एच स्क्वार करेंगे, 48 का स्क्वार करेंगे, 48 इन्टू 48, 38 8 84 6 8 चोंग्यूं 32 चार चोंग्यट चोंग्यूं 32 चोंग चार चोंग चीद चोंग क्यां थां चोंग चीद था सब्सक्राइब होसां बार एक 1234, है क्यों हो जाएगा 400, है क्यों हो जाएगा 200, मैं हो जाएगा इस अगर हम 52 इंटो 52 करें इतना साइगा तो दोनी चार बांजोनी दस पांजोनी दस पच्छंप पचीस एक चब्वेस चार जीरो साथ चार गाज़ा अगर आप डाइगरम बना लेते हैं तो कोष्चन काफी आसान हो जाता आप लोगों के लिए देख काफी सिंपल हो गया डाइगरम से पहले कुछ समझनी आता लाइगरम बना आने के बाद कोष्चन काफी इजी हो जाते हैं तो उम्मीद करता हूं समझ चुके होंगे आप लोग अगले कोष्चन कर लेते हैं अगला कोष्चन देखिए यह काफी इंपॉर्टेंट है मोस्ट इंपॉर्टेंट को जाइगरम से लेते हमें, बुखे लेते हैं ओखे जाए लिए इंपुर्टेंगॉर्ट अगर्पॉर्टेंट कोष्चना दॉर्टेंट कोष्चना निया करते हैं मुर्टेंट हो मुल काफी इंद अगवल equal to AB square plus AC square कीसे मान लेते हैं? equation first फिर दूसरे triangle में in triangle क्या वाला triangle दिख रहे हैं? क्या वाला? इसमें चलते हैं इसमें चलने से क्या होगा? triangle का नाम लिख लेते हैं ABL ABL जिसमें हम बोल सकते हैं कि जो BL का square है बराबर होगा ABK square plus L A ALK square और हमें पता है median है median का मतलब क्या L जो है median है L और M median है median का मतलब क्या किसी भी line को दो equal parts में divide करना तो इस line को दो equal parts में divide करेगा ये भी है भी तो AL को लिख सकते है AC upon 2 AL को क्या लिख सकते हैं AC upon 2 और ये square था तो देखिए ये BL square है BL square AB square plus AC square upon LCM लेंगे LCM आज जाएगा 4 BL square 4 AB square plus AC square upon 4 तो चलिए इसे आगे solve करते है BL square BL square 4 4 क्या था BL square 4 AB square plus AC square AB square plus AC square AB square plus AC square upon upon में क्या है upon में 4 upon में 4 cross multiply करेंगे तो 4 BL square 4 AB square plus AC square इसे माल लेते हैं equation second टेक है equation second है हमारा ही है बात करते हैं third triangle ये वाल ही triangle है हमारे पास इंट्रेंगल AMC AMC में इंट्रेंगल AMC AMC में देखेंगे तो क्या आएगा AMC में हम बोल सकते हैं जो CM का square है CM का square जो है वो AC square plus AM का square CM का square जो है वो AC square plus AM के square के बराबर है according to पाइथागोरस के ओरब CM square AC square AMC स्क्वार AMC में जो मीडियन है ये दोनों equal होगा मतलब क्या AB upon 2 लिख सकते हैं AM को AB upon 2 लिख सकते हैं यहां प्लेखिंगे AB upon 2 upon square से उसी process को दोहराएंगे CM square equal to AC square plus AB square upon 4 चलिए LCM लेते हैं LCM आज़ाएगा 4 CM square 4 AC square plus AB square upon 4 cross multiply करेंगे यहाँ आज़ाएगा 4 CM square 4 AC square plus AB square ठीक है इसको माल लेते हैं equation third equation second और equation third को add करते हैं ठीक है तो second second plus third second plus third को add करेंगे तो 4 BL square plus 4 CM square अब कैसे प्रत से लेगा कि हमें add करना है या subtract करना है तो देखिए BL square है और CM square है तो BL square CM square कैसे आएगा जब दोनों को add करेंगे ठीक है दोनों को add क्या equal to में क्या आएगा 4 AB square plus AC square plus 4 AC square plus AP square ओके देखिए 4 common आएगा यहां आएगा BL square plus CM square यहां देखिए 4 AB square plus AB square तो 5 AB square होजाएगा और यहां 4 AC square plus AC square तो 5 AC square होजाएगा तो हमारा answer आया 4 4 BL square plus CM square equal to 5 AB square plus 5 AC square यहां आएगा यहां आएगा और यहां इसमें से भी फाइब कॉमन ले लेते हैं यह 4 BL square plus CM square अगर हम 5 common लेते हैं इसमें से तो 5 common आएगा तो भचेगा AB square plus AC square हमें पता है कि AB square plus AC square क्या होता है देखिए AB square plus AC square equation paste AB square plus AC square जो होता है BC square के वराबर होता है तो इसको हम लेख सकते हैं इसको हम लेख सकते हैं BC स्क्वार यह 5 था तो 5 equal to 4 BLS-A2 थीक है यह हम एप्रूब करना था और हुआ यह हमने प्रूब कर दिया लिखेंगे एंप्रूब को आफ ही सिंपल कुश्चिन था है थोड़ा से concept यूज करना था थोड़ा से दिमार्ग लगाना था एक बार इसे फिर से repeat करके देख लेंगे कैसे क्या हमने और क्या करना चाहिए meet करता हूं question समस्वें आया होगा बहुत important question है तो-3 पार इस question को देखिए प्रैक्टिस करेंगे कि अब लोग के सामने हमने ऐसा एक डाइगरम बनाया है थेक है 90 डेगरी का एंगल बन गया हुच्छ कि अब क्या कर सकते है पीए स्क्वार कैसे आएगा पीए स्क्वार कर दो ट्रेंगल ले इन ट्रेंगल कि अबी सी और दुसरे ट्रेंगल सिमिलर होगा एए कि अबी पीए तो आही नहीं सक्था कि पीए दो बार कैसे आ सक्था है देखें दो ट्रेंगल है मारपा छोटे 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 वाले ट्रेंगल से ही हो सकता है बड़े वाले का कोई फाइदा नहीं है छोटे वाले ट्रेंगल को देखते हैं कि एबी पी और एसी पी ट्रेंगल एबी ट्रेंगल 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 एसी पी इसलिए हमसे प्रूफ नहीं हो पारा है ट्रेंगल का नाम देखें क्या लिख सकते हैं हम ट्रेंगल का नाम एबी पी एबी पी इस ट्रेंगल को अगर ऐसे बनाए तो कि इस ट्रेंगल को मोडिफाई करते हैं फिर पता चलेगा कि 90 डेगरी है यहां पर एलिग देते हैं यह वी है और यह सी है इस पे प्रेंडिक्लोर है पी इज़र इधार ट्रेंग्या ट्रेंगल यह हो गया तो एक यह हो गया हम बोले अगर कि एपी बी एपी बी ट्रेंगल एपी बी सिम्लर होगा ट्रेंगल यह वाला ट्रेंगल कि पी एपी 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 एक यह इससे हमारा काम बन सकता है इस ट्रेंगल को आपने मोडिफाई कर दिया इस वाले ट्रेंगल को मुडिफाई कर दिया और हमें दोट ट्रेंगल मिलें हमें दोट ट्रेंगल मिलें इनका रिष्ट देख लेते हैं क्या आएगा एपी बी एपी बी और सिपी एपी बी इसमें तो और यह क्या होजाएगा हैं होजाएगा हाइपोटिनेस यह जाएगा हाइपोटिनेस तो रहते से हम प्रूफ कर सकते हैं क्लेख ल dw गारहा कि यह लह कर सकतें हैं जये शक देखनेंटिया है थे यह सो ए कॉछ काम नहीं कि नहीं है कि नोंने को मल्टिप्लाइख करके लिखते कि आता है तो एपी को हम लिख सकते हैं है ऑपॉन चिपी को सीपी लिखते हैं ये इस्पालि तो आप लोग सोच रहोंगे कि पहले प्रूफ क्यों नहीं हो रहा था और अब कैसे प्रूफ हो गया बहुत सिंपल गोशन था लेकिन गलती यह हो रही कि हम लोगों से कि हम ट्रेंगल का नाम गलत ले रहे थे इसमें इस वाले ट्रेंगल में समझ नहीं आ रहा था कि हम ट्रे कि इसी के साथ हम चैप्टर 6 को समाप्ट करते हैं इसी के साथ हम चैप्टर 6 को समाप्ट करते हैं मिलेंगे अगले वीडियो में चैप्टर 7 के साथ उसके most important topics के साथ previous year questions के साथ दिसा कि आपके जो questions है वो cover हो सके और काफी अच्छे नमबर आ सके उमीद करता हूं वीडियो पसंद आयोगी वीडियो को enjoy किया होगा साथ ही साथ मजा किया होगा इस वीडियो से कुछ सीखा होगा नाया अगर वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को like करें comment में feedback दे अपना साथ ही साथ अपने दूस्तों के साथ मिलेंगे अगले नए वीडियो में अगले नए अमेजिंग कंसेप्ट के साथ अमेजिंग जोस के साथ एनर्जी के साथ तब तक ले बाए बाए टेक क्यार पढ़ते रहे हसते रहे और मुस्कुराते रहे